जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है आशीष। तो दोस्तों Redmi Note ten के ऊपर आज बताएंगे always on display का टोटल सेट और कैसे कैसे सेटअप करना होता है और क्या क्या मैनेज करना होता है जो कि always on display के अंदर। Redmi device के अंदर जो फोन हमें देखने को मिलता है AMOLED display, तो इसके अंदर हमें एक नया फीचर्स आता है जो कि always on display, यानी कि आपको फोन ऑन करना नहीं पड़ेगा, सिर्फ बैकग्राउंड के अंदर। जैसे आप यहाँ पे मैं चला गया, स्क्रीन ऑफ कर दिया, यहाँ पर देखिए always on display, ये पूरा टाइम डिस्प्ले ऑन रहेगा ताकि बार बार आपको फोन ऑन ना करना पड़े और ना कि इसके अंदर डेट वगैरह जो भी बैटरी बैकअप कितना है और कुछ में एस एम एस आया होता है वो सब यहाँ पे मेंशन हो जाता है, तो आपके लिए काफ़ी बढ़िया रहता है। कुछ एक डिजाइन सा एक मजे से एक एप्लीकेशन आ जाता है या वॉच का एक सेटअप आ जाता है जिसके थ्रू आपको काफ़ी बढ़िया रहता है। तो ये फीचर्स जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक देखिए। दोस्तों मुझे कमेंट करके जरूर बताना आपने नोटिफिकेशन थ्रू आए या आपको किसी सोशल साइट से हमारे इस वीडियो के बारे में पता चला। तो उम्मीद करता हूं वीडियो आपको पसंद आएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों Redmi Note ten ये जो फोन है चार जी बी चौंसठ जी बी वेरिएंट में, इसके अंदर AMOLED display है जिसके कारण हमें यहाँ पे एक एक्स्ट्रा ऑप्शन देखने को मिल जाता है जो कि always on display, और थोड़ा सा मॉडिफिकेशन भी इसके अंदर हमें देखने को मिलता है। सबसे पहले आपको सेटिंग्स पे जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद खास करके जब always on display लगाओ तो आप ब्लैक स्क्रीन कर देना ताकि और बढ़िया रहता है। तो यहाँ पर एक ऑप्शन आता है सेटिंग्स के अंदर always on display और साथ में एक लॉक स्क्रीन वाला फीचर्स आता है, इसको आप टैप करिए। जैसे आप टैप करेंगे आपके सामने इस टाइप का फीचर सामने आएगा और यहाँ पर always on display को इसको टैप करके इसको इनेबल करना पड़ेगा। जैसे आप इसको टैप कर मतलब टिप कर देंगे तो यहाँ पर दिख, दिखा देता है कितना टाइम आपको यहाँ पर ऑन करना है। ये फीचर्स आपको चेक करना है for ten second after tapping. अगर टैप कर दिए दस सेकेंड दिखेगा फिर हट जाएगा। अगर इसको यहाँ पर turn off when battery saver is on, अगर बैटरी सेवर आप ऑन करते हो तो always on display automatic off हो जाएगा। ये आपके सिस्टम के लिए या बैटरी बैकअप के लिए काफी बढ़िया है। सेकंड फीचर्स में आपको माई थीम ऑप्शन आता है। इसके अंदर मैंने ये तीन टाइप का थीम यूज किया था, लेटेस्ट जो कि एक ये अभी लेटेस्ट चल रहा है, जो कि ये इससे प्रीवियस था और ये था इसके ऊपर। तो भाई इसके अंदर यहाँ पर आपको यूज करना है तो थोड़ा सा नीचे चलिए, कुछ सिग्नेचर वगैरह आपको लिखना है, आप यहाँ पर टाइप कर सकते हो। जैसे यहाँ पर देखो ऑलवेज बिलीव that something, ये जो डिफॉल्ट आया है इसके अंदर आप कुछ और लिख सकते हो। यहाँ पर अपने जो भी एक स्लोगन है जो भी अच्छा लगता है वो लिख सकते हो। नॉर्मली तो टाइप कर सकते हो। जैसे आप बैक जाओगे तो एक सिग्नेचर ऑप्शन है, सिग्नेचर पे टैप करिए। टैप करने के बाद यहाँ पर जो भी लिखा है आप इसको मिटा सकते हो। मिटाने के बाद आप अपने मन से कुछ भी आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हो, जैसे have a good day, please Subscribe my channel. अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिए। ये हो गया। इसको करने के बाद आपको यहाँ पर कलर फीचर्स भी आता है। आप यहाँ पे ग्रेडियंट कलर आ जाता है, ये काफी अच्छा कलर है जो कि आप देख सकते हो। ऑटोमेटिक कलर यहाँ पे देखिए कलर चेंज हो रहा है, यहाँ पर करके इसको अप्लाई कर दीजिए। जब आप स्क्रीन ऑफ करते हो, आपको काम पे स्क्रीन ऑफ कर दिए, यहाँ पर आपको शो हो जाएगा have a good day. इसके थोड़ा सा नीचे आप चलेंगे, जैसे आप नीचे जाओगे यहाँ पर और भी कई सारे फीचर्स है जो कि डिजिटल है, सिलेक्टेड बैकग्राउंड फीचर्स है, आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हो। इस टाइप का आपको देखने को मिलता है। तो ये सारे फीचर्स आप सेट करके अप्लाई करेंगे तो always on display में बढ़िया से वर्क कर जाएगा। तो बस ये था आज का वीडियो। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए। मैं मिलूंगा नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care and Vande Mataram.